हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel uttarakhand_gk_with_pk में। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा जो हाल ही के वर्षों में प्रश्न पत्र कराए गए हैं, उनमें आए हुए उत्तराखंड के महत्वपूर्ण प्रश्नों का आज हम अध्ययन करेंगे, जो कि आने वाली परीक्षाओं के लिए भी महत्वपूर्ण है। और दोस्तों, इस श्रृंखला में कुछ नए प्रश्न भी हैं जो स्पेशल आपके लिए डाले गए हैं, तो आपको सभी प्रश्न नोट जरूर करने हैं। और साथ ही दोस्तों, आप अगर हमारे चैनल पर अभी नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो दोस्तों, 50 क्वेश्चन हैं, बहुत महत्वपूर्ण हैं, आप इनको नोट जरूर करिएगा। देख लेते हैं पहला प्रश्न। पहला क्वेश्चन है आपका, गौरी तथा काली नदियाँ आपस में कहाँ मिलती हैं? तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको आंसर बताना है और अपने मार्क्स भी दोस्तों जरूर काउंट करने हैं। 50 क्वेश्चन हैं, लास्ट में आपको अपने जो मार्क्स हैं वो ज़रूर बताने हैं कमेंट बॉक्स में। तो आपको बताना है गौरी तथा काली नदियों का जो संगम होता है आपस में कहाँ होता है। तो ऑप्शन आपका जो राइट होगा का यानी जौलजीबी में गौरी तथा काली नदियों का संगम होता है। क्वेश्चन नंबर 2 है, जनपद CHAMOLI के घाट स्थान पर नंदाकिनी नदी में किस नदी का संगम होता है? तो आपको बताना है CHAMOLI घाट स्थान पर जो नंदाकिनी नदी है वहाँ पे किस नदी का संगम होता है। आपके दो प्रश्न बन जाते हैं यहाँ पे, यानी आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी चौफलिया नदी। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि चौफलिया नदी और नंदाकिनी नदी का संगम कहाँ होता है, तो CHAMOLI के घाट नामक स्थान पर इनका संगम होता है, आपको नोट कर लेना है। क्वेश्चन नंबर 3 है, विष्णुप्रयाग में अलकनंदा से किस नदी का संगम होता है? तो आपके पास ऑप्शन है 4, आपको बताना है कि विष्णुप्रयाग में अलकनंदा से किस नदी का संगम होता है। तो दोस्तों आपको जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी पश्चिमी धौलीगंगा का संगम होता है अलकनंदा में विष्णु प्रयाग में। क्वेश्चन नंबर 4 है, सोनप्रयाग में मंदाकिनी नदी से मिलने वाली सोनगंगा कहाँ से निकलती है? तो आपको बताना है सोनप्रयाग में मंदाकिनी नदी से मिलने वाली सोनगंगा कहाँ से निकलती है। आपको जो सोनगंगा है उसका उद्गम स्थल बताना है। तो दोस्तों आपको जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी बासुकी ताल से सोनगंगा नदी निकलती है। क्वेश्चन नंबर 5 है, गोहना ताल किस नदी पर स्थित था? तो अब यह ताल अस्तित्व में नहीं है, आपको बताना है राइट आंसर। ऑप्शन है आपके पास जाड़ गंगा, पिंडर नदी, बिरही नदी या बालखिल्ली नदी। तो चूज करना है आपको राइट आंसर, कमेंट बॉक्स में अपने मार्क्स जरूर बताने हैं। तो दोस्तों आपको जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी बिरही गंगा आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो गोना ताल था इसी नदी पर स्थित था।
क्वेश्चन नंबर छः है, नंदाकोट, त्रिशूली तथा नंदा घुघुटी के हिमनद निम्न में से किस नदी को जल देते थे? यानी ये जो ग्लेशियर बताए गए हैं नंदाकोट, त्रिशूली और नंदा घुघुटी, पूछा गया है कि किस नदी को इनका जल प्राप्त होता था। ऑप्शन आपको सामने है, पिंडर, बिरही, काली या बालगंगा। तो दोस्तों आपको जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी बिरही गंगा को ये जो तीनों ग्लेशियर हैं जल देते थे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, डियोडी ताल। डियोडी कहें या आप डोडी कहें इसको, डोडी ताल निम्न में से किस नदी का उद्गम स्थल है? तो आपको बताना है कि डोडी ताल से किस नदी का उद्गम स्थल होता है। तो आपके पास ऑप्शन है अस्सी गंगा, पिंडर गंगा, बाल गंगा या गौरी गंगा। आपको चूज करना है ऑप्शन। तो दोस्तों आपको जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी अस्सी गंगा राइट हो जाएगा। जो अस्सी गंगा है वो डोडी ताल से निकलती है। क्वेश्चन नंबर आठ है, भिलंगना नदी के तट पर स्थित पहला गांव कौन सा है? तो आपको बताना है जो भिलंगना नदी है उसके तट पर स्थित पहला गांव कौन सा है। तो बहुत ही सिंपल प्रश्न है। ऑप्शन है आपके पास घनसाली, बाण, गंगी या ओसला। तो दोस्तों आपको जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी गंगी आपका राइट आंसर है। गंगी जो गांव है भिलंगना नदी के तट पर सबसे सर्वप्रथम गांव है। अगला है क्वेश्चन नंबर नाइन, बागेश्वर शहर किन दो नदियों के संगम पर बसा है? तो आपको बताना है बागेश्वर जो शहर है वो किन दो नदियों के संगम पे बसा है। आपके पास ऑप्शन है चार, आप देख लीजिए। तो दोस्तों आपको जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन डी यानी सरयू और गोमती के संगम पर कौन बागेश्वर शहर बसा है। क्वेश्चन नंबर दस है, रामेश्वर के समीप सरयू से कौन सी नदी संगम करती है? तो आपको बताना है कि जो रामेश्वर नाम स्थान है सरयू से कौन सी नदी वहाँ पे मिलती है। ये आपका क्वेश्चन है। ऑप्शन आपके सामने है चार, आप देख लीजिए, आपको आंसर जल्दी से बताना है। दोस्तों आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी रामगंगा पूर्वी सरयू से मिलती है रामेश्वर में। ये सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं आने वाली परीक्षाओं के लिए, इसलिए आप इन प्रश्नों को हल्के में मत लीजिए, सभी प्रश्नों को नोट जरूर करते रहें। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, माणा गांव के पास अलकनंदा तथा सरस्वती के संगम स्थल को किस नाम से पुकारा जाता है? तो आपको बताना है कि अलकनंदा और सरस्वती का जो संगम है माणा गांव में उसको किस नाम से पुकारा जाता है। क्वेश्चन ये है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। ऑप्शन आपके सामने है विष्णु प्रयाग, केशव प्रयाग, गणेश प्रयाग या नारद प्रयाग।
तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी केशव प्रयाग। केशव प्रयाग में क्या होता है? अलकनंदा और सरस्वती नदी का संगम होता है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, बामणी गांव तथा बद्रीनाथ धाम के बीच में कौन सी नदी बहती है? तो आपको बताना है कि जो बामणी गांव है और बद्रीनाथ धाम है CHAMOLI में, उनके मध्य कौन सी नदी बहती है? तो आपके पास ऑप्शन है गरुड़ गंगा, धौली गंगा, सरस्वती या ऋषि गंगा। तो आपका जो ऑप्शन राइट होगा यानी ऑप्शन डी आपका ऋषि गंगा बिल्कुल सही है। बामणी गांव और बद्रीनाथ धाम के बीच जो नदी बहती है वो ऋषि गंगा है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्न में से कौन सी नदी हिमानी से नहीं निकलती है? तो आपको बताना है कि ऐसी कौन सी नदी है जो हिमानी से नहीं निकलती है। ऑप्शन है आपके पास चार, पिंडर, भिलंगना, अलकनंदा या पश्चिमी रामगंगा। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा पश्चिमी रामगंगा यानी ऑप्शन डी। और आपको बताना है कि अगर पश्चिमी रामगंगा हिमानी से नहीं निकलती है तो पश्चिमी गंगा का उद्गम स्थल क्या है, ये आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है अपने मार्क्स के साथ। क्वेश्चन नंबर चौदह है, उत्तरकाशी जनपद के लंका नामक स्थान में भागीरथी नदी से किन नदी का मिलन होता है? तो आपको बताना है कि उत्तरकाशी जो जनपद है उसमें एक लंका नामक स्थान है, उसमें भागीरथी नदी से किस नदी का संगम होता है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आया हुआ प्रश्न है परीक्षा में। तो दोस्तों अगर लंका की बात करें हम तो लंका जो स्थान है उत्तरकाशी में, वहाँ पे जाह्नवी नदी का संगम होता है भागीरथी में, यानी आपका ऑप्शन जो सी है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, दूधातोली से निकलने वाली पूर्वी तथा पश्चिमी नयार नदियों का संगम कहाँ पर होता है? तो आपको बताना है राइट आंसर, जो पूर्वी नयार और पश्चिमी नयार है उनका संगम कहाँ होता है। आपका क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि पूर्वी नयार और पश्चिमी नयार कहाँ से निकलती है, तो दूधातोली से निकलती है। तो दोस्तों आपको जो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह का वो होगा ऑप्शन डी, यानी बा, बाघाट लिखा है लेकिन वो बाल घाट होता है। सतपुली नाम के स्थान है वहाँ पे बाल घाट है, वहाँ पे इनका जो संगम होता है पूर्वी नयार और पश्चिमी नयार का। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रसिद्ध तिलाड़ी मैदान किस नदी के तट पर स्थित है? तो तिलाड़ी मैदान बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है उत्तराखंड के इतिहास में। आपको पता होगा तिलाड़ी में महत्वपूर्ण घटना हुई थी, तो आपको बताना है जो घटना हुई थी तिलाड़ी मैदान में, तो ये मैदान किस नदी के तट पर स्थित है, वर्तमान में भी इसका अस्तित्व है।
तो जो आपका राइट आंसर हो जाएगा यानी ऑप्शन सी यमुना नदी। यमुना नदी के किनारे प्रसिद्ध तिलाड़ी मैदान स्थित है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है आपका, बहुत ईजी प्रश्न है। कण्वाश्रम किस नदी के तट पर स्थित है? बहुत बार ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जा चुका है, तो आपको बताना है सही आंसर। रामगंगा, खोह नदी, सोना नदी या मालिनी। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा कण्वाश्रम जो है मालिनी नदी के तट पर है, यानी ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, टोंस तथा पावर नदी आपस में कहाँ पर मिलती हैं? तो आपको बताना है टोंस तथा पावर नदी का संगम कहाँ पर होता है। ऑप्शन है आपके पास लाखामंडल, त्योणी, नौगांव, पुरोला। तो आपका जो राइट आंसर होगा इसमें त्योणी होगा, यानी ऑप्शन सी टोंस और पावर नदी का संगम जो होता है त्योणी में होता है। त्योणी जो पड़ता है दोस्तों आपका DEHRADUN में ही पड़ता है, जौनसार बावर क्षेत्र में, ये भी आपको याद रखना है। देख लेते हैं अगला प्रश्न, पूर्वी रामगंगा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो आपको बताना है जो पूर्वी रामगंगा है वो कहाँ से निकलती है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है आपका, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन है आपके पास Pindari glacier, Namik glacier, Satopanth glacier, Sahasratal glacier. तो आपका जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी यानी नामिक ग्लेशियर से पूर्वी रामगंगा नदी का उद्गम स्थल है। तो आपको याद रखना है जो पूर्वी रामगंगा है वो नामिक ग्लेशियर से निकलती है। इस प्रकार के प्रश्न आयोग की परीक्षा में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस है, कोइराला नदी काली नदी से कहाँ पर मिलती है? तो आपको बताना है कि जो कोइराला नदी है वो काली नदी से किस स्थान पर मिलती है या उनका संगम कहाँ होता है। आपके पास ऑप्शन है जौलजीबी, धारचूला, तवाघाट या पंचेश्वर। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी पंचेश्वर में इन दो नदियों का संगम होता है। अगला क्वेश्चन है आपका, गढ़वाल में बहने वाली नयार किस स्थान पर गंगा से मिलती है? तो पूर्वी नयार और पश्चिमी नयार के बाद जब एक नयार बनती है तो वो उस नयार का संगम गंगा से होता है। आपको बताना है कि किस स्थान पर होता है। तो आपका फुलचट्टी नामक स्थान पर व्यास घाट पड़ता है, वहाँ पे इनका संगम होता है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, महाकाली नदी को किस स्थान पर शारदा नाम से पुकारा जाता है? तो आपको बताना है जो महाकाली नदी है उसको किस स्थान पर शारदा नाम से पुकारा जाता है। ऑप्शन है आपके पास पंचेश्वर, जौलजीबी, बरमदेव या बनबसा। तो आपका जो राइट आंसर होगा इसमें बनबसा, नहीं सॉरी बरमदेव, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। देख लेते हैं अगला question, question number twenty three, Alaknanda की निम्न में से कौन सी सहायक नदी नहीं है? तो बताना है आपको, चार नदियां दी गई हैं, ऐसी कौन सी नदी है जो अलकनंदा की सहायक नदी नहीं है?
ऑप्शन है आपके पास गरुड़ गंगा, टॉन्स, पिंडर या नंदाकिनी। तो दोस्तों सिंपल पता चल रहा है कि जो ऑप्शन सी है टॉन्स नदी वो अलकनंदा की सहायक नहीं नदी नहीं है। जो टॉन्स नदी है वो यमुना की सबसे बड़ी सहायक नदी है, ये भी आपको नोट कर लेना है। अगला क्वेश्चन है question number twenty four, Chandpur Garhi किस नदी के समीप स्थित है? तो ये प्रश्न भी आयोग की परीक्षा में पूछा जा चुका है, इसलिए आने वाली जो परीक्षाएं हैं उनके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आपको बताना है, आपके पास ऑप्शन है आटागाड़, पश्चिम नयार, प्राणमती या पिंडर। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन ए यानी आटागाड़ नदी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से कौन सी नदी पुरोला घाटी के लिए वरदान कही जाती है? तो आपको बताना है जो पुरोला घाटी के लिए वरदान कही जाती है कौन सी नदी है। आपके पास ऑप्शन है टॉन्स नदी, कमल नदी, पावन नदी या यमुना नदी। तो आपका जो राइट आंसर होगा कमल नदी राइट आंसर हो जाएगा, यानी कमल नदी जो है वो पुरोला घाटी के लिए वरदान कही जाती है। अगला क्वेश्चन है आपका, पिंडर घाटी के अंतिम गांव का क्या नाम है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चार ऑप्शन है आपके पास, गंगा यानी गंगी, खाती, ओखला या गुंजी। तो दोस्तों आपको राइट आंसर बताना है, राइट आंसर क्या होगा इसका? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आने वाली परीक्षाओं के लिए। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी खाती गांव क्या है, पिंडर घाटी का अंतिम गांव है। अगला क्वेश्चन है, मछली मारने का पारंपरिक मौन मेला किस नदी में आयोजित होता है? तो आपको बताना है, नदी संबंधित प्रश्न पूछा गया है ये। तो मौन मेला उत्तरकाशी जनपद में लगता है, हालांकि DEHRADUN के जौनसार बाबर में भी लगता है, लेकिन मुख्यतः उत्तरकाशी में लगता है ये। आपको बताना है कि किस नदी में आयोजित होता है। तो आपका जो मार्क्स है वो लगा हुआ है, यानी टिक लगा हुआ है ऑप्शन बी पे, अलगाड़ नदी पे। आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, अलगाड़ नदी। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी एट, निम्न में से कौन सा ताल सप्तशृंग पर्वतों से घिरा हुआ है? तो आपको बताना है ऐसा कौन सा ताल है जो सप्तशृंग पर्वतों से घिरा हुआ है। ऑप्शन है आपके पास होमकुंड, हेमकुंड, सतोपंथ ताल या बेदनी कुंड। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी हेमकुंड जो है वो सप्तशृंग पर्वतों से घिरा हुआ है। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन, केदारनाथ ताल में स्थित गांधी सरोवर को एक अन्य किस नाम से भी पुकारा जाता है? तो आपको बताना है जो केदारनाथ क्षेत्र है यानी रुद्रप्रयाग में, वहाँ एक गांधी सरोवर स्थित है, उसको और किस नाम से जाना जाता है?
ऑप्शन है आपके पास, देख लीजिए। राइट आंसर चूज करना है आपको। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन ए यानी चौराबाड़ी ताल गांधी सरोवर को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, कोटद्वार किस नदी के तट पर बसा हुआ है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आपको बताना है कि कोटद्वार जो है किस नदी के तट पर बसा है। ऑप्शन है आपके पास पश्चिमी नयार, रामगंगा, खो नदी या सोन नदी। तो दोस्तों कोटद्वार जो बसा है वो खो नदी के किनारे बसा है, यानी ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, लाखा मंडल किस नदी के समीप स्थित है? तो आपको बताना है लाखा मंडल किस नदी के समीप स्थित है। पहली बात यह है कि लाखा मंडल कहाँ स्थित है, तो लाखा मंडल आपको बता दूं कि DEHRADUN जनपद में स्थित है, जौनसार बावर में। तो आपको चूज करना है किस नदी के समीप स्थित है लाखा मंडल। तो दोस्तों अगर लाखा मंडल की बात करें तो लाखा मंडल जो है आपका यमुना नदी के तट पर स्थित है या समीप स्थित है, ऐसा कह सकते हैं आप। तो आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गोमती तथा सरयू का संगम कहाँ पर होता है? तो आपको बताना है जो गो, गोमती और सरयू नदी है वो कहाँ पे आपस में मिलती है। Question number thirty two, option है आपके पास बैजनाथ, थल, बागेश्वर या रामेश्वर। तो आपका जो बी ऑप्शन है बागेश्वर राइट हो जाएगा, यानी बागेश्वर में गोमती तथा सरयू का संगम होता है। अगला क्वेश्चन है, गोलू देवता का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? तो आपको बताना है गोलू देवता का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ स्थित है। आपके पास ऑप्शन है बागेश्वर, डीडीहाट, घोड़ाखाल या चौखुटिया। तो दोस्तों आपको जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी घोड़ाखाल में क्या है, प्रसिद्ध गोलू देवता का मंदिर है। और घोड़ाखाल में दोस्तों एक सैनिक स्कूल भी है, उसकी स्थापना 1966 में हुई थी। ये भी आपको नोट कर लेना है क्योंकि आयोग की परीक्षा में पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है आपका, पंच केदारों में से किस केदार में बारह महीने पट खुले रहते हैं? यानी ऐसा कौन सा केदार है जिसके दर्शन आप बारह के बारह महीने कर सकते हैं। वैसे तो अधिकतर जो उत्तराखंड के धाम हैं वो शीतकाल में बंद कर दिए जाते हैं और यानी उनके कपाट जो हैं बंद कर दिए जाते हैं, लेकिन ऐसा कौन सा केदार है जो बारह महीने खुला रहता है? तो आपको बताना है। ऑप्शन है आपके पास केदारनाथ, तुंगनाथ, रुद्रनाथ, कल्पेश्वर। तो दोस्तों आपको जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे वो होगा आपका ऑप्शन डी यानी कल्पेश्वर। तो कल्पेश्वर के जो कपाट हैं बारह महीने खुले रहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, किस स्थान पर तप्त जल का स्रोत है? यानी गर्म जल का स्रोत पूछा गया है आपसे कौन सा है? तो आपको बताना है तपोवन, पांडुकेश्वर, सोनप्रयाग या रूपकुंड। राइट आंसर चूज करना है आपको।
तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तप्त जल का स्रोत है वो तपोवन है, यानी ए ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी सिक्स, प्रसिद्ध बाणासुर का किला किस जनपद में स्थित है? तो आपको बताना है, किले जितने भी हैं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं परीक्षाओं की दृष्टि से। तो बाणासुर का किला जो है किस जनपद में स्थित है? ऑप्शन है आपके पास अल्मोड़ा, CHAMOLI, चंपावत या पौड़ी गढ़वाल। तो दोस्तों आपको जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी चंपावत में प्रसिद्ध बाणासुर का किला स्थित है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, किस स्थान पर श्री नंदा देवी राज राजेश्वरी का मंदिर स्थापित है? तो आपको बताना है जो नंदा देवी है राज राजेश्वरी का मंदिर किस स्थान पर स्थापित है। ऑप्शन है आपके पास नंदकेसरी, वाण या कुरुड़ या देवाल। तो चूज करना है आपको और अपने मार्क्स काउंट करते रहने हैं आपको, कितने मार्क्स हुए हैं आपके ईमानदारी से वो भी। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर हो जाएगा कुरुड़ हो जाएगा। जो नंदा का मंदिर है राजा राज राज राजेश्वरी के नाम से, ये जो है कुरुड़ नामक स्थान पर स्थित है। यानी जो कुरुड़ की नंदा है वो राज राजेश्वरी कहलाती है, ये भी आपको नोट कर लेना है। अगला क्वेश्चन है आपका, बारह वर्ष के अंतराल में आयोजित होने वाली श्री नंदा देवी राजजात का अंतिम पूजा स्थल कहाँ स्थित है? तो आपको बताना है जो नंदा देवी राजजात यात्रा का अंतिम पूजा स्थल है वो कहाँ है। क्वेश्चन बन जाता है आपका, जो नंदा देवी राजजात यात्रा होती है कितने वर्ष के अंतराल में होती है? तो आंसर होगा आपका बारह वर्ष के अंतराल में। Question number thirty eight answer बताना है आपको। तो आपका जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए यानी होमकुंड में क्या अंतिम स्थान है पूजा का, नंदा देवी राजजात का। होमकुंड और हेमकुंड दोनों आपको CHAMOLI में पड़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन आपका, हिमालय कुंभ के रूप में प्रतिस्थापित श्री नंदा देवी राजजात में कौन सा जानवर ले जाया जाता है? तो इस प्रश्न से आप सभी भलीभांति परिचित होंगे। तो आपको आंसर बताना है ऑप्शन ए मेंढा, बी बकरी, सी बछड़ा या डी याक। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी मेंढा जो है नंदा राजजात यात्रा में ले जाया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, रम्माण लोक परंपरा किस गांव से संबंधित है? तो ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जा चुका है, डेट भी पूछी जा चुकी है और जिला भी पूछा जा चुका है, गांव भी पूछा जा चुका है, क्योंकि यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर में सूचित किया गया है इसको, रम्माण महोत्सव को, इसलिए यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। तो रम्माण लोक परंपरा है आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी सलूड़ डुंगरा गांव में, CHAMOLI में पड़ता है। अगर डेट की बात करें तो जो रम्माण लोक परंपरा है उसको 2 अक्टूबर 2009 को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल कर लिया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस मंदिर में प्रति प्रतिदिन पूजा के लिए ब्रह्मकमल आवश्यक है? तो आप बताना है आपको ऐसा कौन सा मंदिर है जिसमें प्रतिदिन ब्रह्मकमल के बिना पूजा नहीं हो सकती, यानी ब्रह्मकमल आवश्यक है। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी रुद्रनाथ में क्या बिना ब्रह्मकमल के पूजा नहीं होती है, वहाँ ब्रह्मकमल आवश्यक है। अगला क्वेश्चन है, पंचबद्रियों में से एक भविष्य बद्री का मंदिर कहाँ स्थित है? तो आपको बताना है जो भविष्य बद्री का मंदिर है वो कहाँ स्थित है। आपके पास ऑप्शन है रैणी गांव, आदि बद्री, सुभाई गांव या उर्गम। तो दोस्तों आपको जो राइट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन बी, यानी सुभाई गांव में आपका क्या भविष्य बद्री का मंदिर स्थित है, जो कि पंचबद्रियों में से एक है। अगला क्वेश्चन है, पांडुकेश्वर में भगवान बद्री विशाल का कौन सा स्वरूप स्थित है? आपको बताना है जो पांडुकेश्वर में भगवान बद्री विशाल है उनका कौन सा स्वरूप स्थित है। ये प्रश्न मैं आपको पहले भी क्विज में करा चुका हूँ, परीक्षाओं में भी आ चुका है ये प्रश्न। तो दोस्तों आपका जो ऑप्शन होगा ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी योग बद्री। जो पांडुकेश्वर भगवान बद्री का विशाल स्वरूप है वो योग बद्री का है। ये आपको नोट कर लेने हैं सभी प्रश्न, आयोग की जो परीक्षाएं हैं उनके दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 है आपका, आदि बद्री में कितने मंदिरों का समूह स्थित है? तो आपको बताना है जो आदि बद्री है उसमें कुल कितने मंदिरों का समूह है जो। तो आपका ऑप्शन है 16, 20, 19 या 18। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा यहाँ पे वो होगा ऑप्शन ए, यानी 16 मंदिरों का समूह है। हालांकि अब 14 ही बचे हैं, जो दो मंदिर हैं वो क्षत विक्षत हो चुके हैं, टूट चुके हैं क्योंकि बहुत ही पुराने हैं। तो इसलिए आपका जो राइट आंसर होगा वो 16 ही होगा, क्योंकि जो मूल रूप से मंदिर थे वो 16 ही थे। अगला क्वेश्चन है आपका 45, शीतकाल में माँ गंगा की डोली गंगोत्री से किस गांव में लाई जाती है? तो आपको बताना है शीतकाल में जो माँ गंगा की डोली है गंगोत्री से आती है और किस गांव में लाई जाती है। बहुत इजी प्रश्न है, पूछा गया प्रश्न है परीक्षा में। तो आपके पास ऑप्शन है मुखवा गांव, खरसाली गांव, लाता गांव या गंगनानी गांव।
तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी मुखवा गांव में क्या माँ गंगा की डोली गंगोत्री से लाई जाती है मुखवा में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, कटारमल के समीप कौन सा प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? तो आपको बताना है जो कटारमल है उसके समीप कौन सा प्रसिद्ध मंदिर है। भले ही आप उसको कटारमल का सूर्य मंदिर कहते हैं, लेकिन सूर्य मंदिर है वो बाणादित्य का और कटारमल में स्थित है, इसलिए उसको क्या कटारमल का सूर्य मंदिर कहा जाता है। ये आपको नोट कर लेना है। तो दोस्तों ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी कटारमल के समीप जो मंदिर है वो सूर्य मंदिर है। प्रश्न कैसे भी पूछे जा सकते हैं क्योंकि आयोग का जो स्तर है वो बढ़ चुका है। तो देख लेते हैं अगला क्वेश्चन, ध्यान बद्री का मंदिर कहाँ स्थित है? आपको बताना है कि जो ध्यान बद्री का मंदिर है वो राज्य में कहाँ स्थित है। ऑप्शन है आपके पास उर्गम घाटी या बद्री आदि बद्री, पांडुकेश्वर या गुप्तकाशी। तो दोस्तों आपका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा फोर्टी सेवन का ए यानी उर्गम। उर्गम घाटी में जो है ध्यान बद्री का मंदिर स्थित है। अगले क्वेश्चन है आपका हज़रत मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद शाह शाबिर, बहुत लंबा नाम है महोदय का। तो आपको बताना है जो इनकी प्रसिद्ध दरगाह है पिरान कलियर, वो उत्तराखंड राज्य के किस शहर में है? तो आपका ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। पिरान कलियर आप सभी को पता है रुड़की में पड़ता है। तो दोस्तों ये प्रश्न 48 ही हो पाए हैं। तो आपसे आशा है कि आप सभी प्रश्नों को नोट करेंगे और अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से करेंगे। तो दोस्तों आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हिंदी की। तो अपना ख्याल रखिएगा। Thank you for watching.